अनसीन पैसेज नहीं हो पा रहा था, बस उसी में फंस गए और उन्हें पता ही नहीं चला कब एक घंटा बीत गया। राइटिंग के नंबर नहीं कटते, अगर आपकी राइटिंग बुरी भी है ना तो भी एक नंबर नहीं कटेगा। अच्छा, मैं सेक्शन ए को पहले करने से क्यों मना कर रहा हूं? आपको सेक्शन ए सबसे लास्ट में क्यों करना है? क्यों सेक्शन ए को, अनसीन पैसेजेस को आपको क्वेश्चन पेपर में रीड नहीं करना पहले? ऐसा क्यों कह रहा हूं मैं, ऐसा क्यों कह रहा हूं? अरे चैप्टर्स, उनकी समरी, उनके कीवर्ड, सब कुछ अभी माइंड में है भरे हुए, अभी माइंड में भरे हुए, ज्यादा समझने का दिल नहीं है अभी, तो उन्हें उगलना है, जल्दी से उगल जाओ, भूलने से पहले उगल डालो। english का पेपर शुरू कहां से करें, कौन सा सेक्शन पहले करें, कैसे english के पेपर में time management करें, सब कुछ लॉजिकल बता रहा हूं। अपना पेपर खराब होने से बचा लो भाई। बहुत सारे बच्चों का पेपर खराब होता है, पेपर छूट जाता है और अच्छा नहीं जाता, सिर्फ time management ना करने से। लॉजिकली समझाता हूं ना सारी चीजें। भाई आपको english के पेपर में तीन घंटे मिलते हैं, सबको पता है, और पंद्रह मिनट एक्स्ट्रा टाइम दिया जाता है पेपर रीड करने का। दैट मींस सवा दस बजे आपके हाथ में पेपर थमा दिया जाता है, आपसे कहा जाता है कि साढ़े दस तक यानी पंद्रह मिनट रीड कर लो, लिखना मत आंसर शीट में। अब रीड क्या करोगे, ध्यान से सुनो। आपको रीड करना सबसे ज्यादा राइटिंग सेक्शन सबसे पहले रीड करना, उसके जितने भी आंसर है अपने दिमाग में दौड़ा लेना, एक रफ कॉपी जरूर लेके रखना ताकि उसमें पेंसिल से कुछ भी लिख सको। तो रफ कॉपी आपके पास होनी चाहिए, आगे बताऊंगा क्या करना है रफ कॉपी में, ठीक है। तो आराम से सबसे पहले राइटिंग सेक्शन को रीड करना, उसके आंसर्स को अपने माइंड में मैपिंग कर लेना कि मैं क्या क्या लिखूंगा, क्या क्या फॉर्मेट होगा। class 12 की अगर मैं बात करूं तो राइटिंग सेक्शन में क्या क्या आएगा, जॉब एप्लीकेशन वगैरह सब कुछ, नोटिस वगैरह सब अपने माइंड में चला लेना। और grammar, class 10 वालों तुम्हारे पास तो grammar भी है, grammar के क्वेश्चन का आंसर तभी के तभी रीडिंग के टाइम आराम से देख लेना, आराम से उनके आंसर्स निकाल लेना कि भाई क्या क्या मेरे को इसके आंसर सही लग रहे हैं, मुझे क्या लगाने, ठीक है। अब साढ़े दस बज गए, सबसे पहला क्वेश्चन आप करोगे, नंबर वन लिख रहा हूं यहां पे, सबसे पहला क्वेश्चन आप करोगे सेक्शन बी के राइटिंग का। कितने मार्क्स किए भाई? भाई class 10th में एटी, class 12th में 18 मार्क्स की है, यहां पे गलत हो गया, class 12th ये है और class 10th ये है, ठीक है, class 10th का तो ये है, ठीक है। तो class 12th वालों आपके लिए तो राइटिंग सेक्शन 18 नंबर का है और class 10th वालों आपका 20 नंबर का है, जिसमें 10 नंबर की राइटिंग है, grammar है। सबसे पहला क्वेश्चन राइटिंग सेक्शन का करना है। जो भी फॉर्मेट आपने दिमाग में याद कर रखे कि लेटर का ये फॉर्मेट होता है, नोटिस का ये फॉर्मेट होता है, सब कुछ उगल देना, जल्दी से जल्दी उगल देना। राइटिंग सेक्शन में क्या क्या करना होगा class 12th की अगर मैं बात करूं, job application, invitation reply, notice, report writing, ये सब करने में कितना टाइम लगाओगे? ज्यादा से ज्यादा, ज्यादा से ज्यादा 50 मिनट इसको देना। कितना? ज्यादा से ज्यादा मैक्सिमम। इसमें टाइम बचाया जा सकता है। ये स्कोरिंग है, सबसे स्कोरिंग अगर कोई क्वेश्चन है ना टेंथ और ट्वेल्थ क्लास दोनों की english के पेपर में सबसे ज्यादा ये है, क्योंकि एक फिक्स्ड फॉर्मेट है, नोटिस का फॉर्मेट है, लेटर का फॉर्मेट है, एड्रेस डालना, ये करना, ये करना, और खटाक से जल्दी से निकाल देना, कर दिया। सबसे ज्यादा ये करना, सबसे चालाक वाली स्मार्ट स्ट्रेटेजी बता रहा हूं मैं तुम्हें, स्मार्ट स्टूडेंट की तरह काम करना है। रीड करा राइटिंग सेक्शन सबसे पहले, रीड करने से ही माइंड में बन गया कि मेरे को क्या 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 लिखना है, है ना, फॉर्मेट माइंड में चिपक गया कि ये लाइंस इसमें डालूंगा, ये करूंगा करूंगा, और फटाक से उगल दिया, सारा उगल दो, उगल दिया, रिलैक्स हो जाओ। अच्छा, टेंथ वालों राइटिंग सेक्शन में आपका एक लेटर है, एक एनालिटिकल पैराग्राफ है और grammar है दस नंबर की।
सबसे पहले टेंथ वालों तुम भी यही करोगे, कर दिया। इससे फायदा क्या होगा सर? 50 मिनट में क्या फायदा हो जाएगा? फायदा यह होगा कि तुम्हारे 18 नंबर ट्वेल्थ वालों और टेंथ वालों 20 नंबर तो तुमने अटेम्प्ट कर लिया, 50 मिनट के अंदर अंदर जल्दी से कर लिया। अब अगला काम क्या करोगे, अगली चीज क्या करोगे? अब जाना दूसरे नंबर पे लिटरेचर की तरफ। लिटरेचर दोनों की 40 नंबर की है, कम नहीं है। 40 नंबर की लिटरेचर अब आपको अटेम्प्ट करनी है।
मगर क्यों?
क्यों कह रहा हूं लिटरेचर पे जाने के लिए? अब पता है क्यों कह रहा हूं? क्योंकि सब सारे चैप्टर्स, उनकी समरी, उनके कीवर्ड, सब कुछ अभी माइंड में है भरे हुए, अभी माइंड में भरे हुए, ज्यादा समझने का दिल नहीं है अभी, तो उन्हें उगलना है, जल्दी से उगल जाओ, भूलने से पहले उगल डालो, उगल डालो, उसको खत्म करो, 40 नंबर को अटेम्प्ट करके खत्म करो। इसमें कितना टाइम दोगे मेरे बच्चों? लिटरेचर में कितना टाइम दोगे भाई? 50 मिनट अगर मैं लेता हूं, 45 मिनट या 50 मिनट, तो आपके पास इसमें मोर देन 1 आवर का टाइम है। तो मैं ये मान के चल रहा हूं कि 1 घंटा या फिर इसमें और 10 मिनट और ऐड कर लेता हूं मैं, 1 घंटा 10 मिनट आप इसमें लगा देना, 1 घंटा 10 मिनट। कोशिश करना राइटिंग सेक्शन जितनी जल्दी निपटा सको उतना अच्छा है। बहुत साफ साफ सुंदर सुंदर लिखने की कोशिश मत करना, राइटिंग के नंबर नहीं कटते। अगर आपकी राइटिंग बुरी भी है ना तो भी एक नंबर नहीं कटेगा। बस इस चीज का ख्याल रखना कि जो भी लिखो ना साफ साफ हो, नीट एंड क्लीन होना चाहिए, स्पेलिंग मिस्टेक नहीं होना चाहिए, समझ में आना चाहिए। बहुत सारे बच्चे ना बहुत बड़ा बड़ा खोल खोल के लिखने लगते हैं ना भाई, बड़ा लिखोगे टाइम ज्यादा लगेगा, ठीक है, तो बेवकूफी नहीं करनी है। स्मार्ट हो आप सब, स्मार्ट हो, साफ साफ लिखना, खोल खोल के लिखना, ज्यादा खोल के नहीं, नॉर्मल होके, और अपना शुरू से ही ना क्वेश्चन वन से ही ना पेज पकड़ना, ये नहीं नोटिस लिखने बड़े सजा के नोटिस, अरे भाई नुकसान है, बाद में ना घिसट्टा मारोगे तुम, तुम ही घसिट्टा मारते हुए दिखोगे आखिरी क्वेश्चन को करते हुए। इससे बेटर है घसिट्टा ना मारो, नॉर्मल लैंग्वेज राइटिंग में लिखने की कोशिश करो शुरू से ही। जल्दी निपटाओ भाई, मेरे को लेटर निपटाना है, मैंने grammar निपटानी है, निपटाया खत्म कर दिया। तो उसको अगर आप तुम 40 मिनट में कर दो ना अगर राइटिंग सेक्शन, जो कि पॉसिबल है, पॉसिबल है, फॉर्मेट ही तो है, बस उतारना ही तो डिटेल क्वेश्चन में दी गई होती है। मैंने सारी रिविजन आपको करा रखी है, हमारे लाइव टैब पे जाके देख लेना, लाइव सेशन सबके ले रखे हैं, ठीक है, तो टेंशन नहीं होगी। उसके बाद जितना भी टाइम यहां बचा पाओ, 1 घंटा 10 मिनट या 1 घंटा 20 मिनट या 1.5 घंटा अगर आप इसको दे पा रहे हो किसी तरह, 1 घंटा 25 मिनट, तो पूरा लिटरेचर आराम से करना। लिटरेचर में भी सबसे पहले क्या करोगे, लिटरेचर में भी सबसे पहले क्या करोगे, या तो एक्सट्रैक्ट देख लेना, एक्सट्रैक्ट बेस्ड क्वेश्चन होते हैं या शॉर्ट क्वेश्चन होते हैं, वो देख लेना। डायरेक्ट लॉन्ग क्वेश्चन करने की कोशिश मत करना, पहले सारे शॉर्ट निपटा लेना, सारे एक्सट्रैक्ट निपटा लेना पहले, और लास्ट में लॉन्ग आंसर की तरफ बढ़ना, बढ़ जाओगे। हाँ, अब ये करते हुए ना एक चीज माइंड में हमेशा रखना, क्या कि इतना टाइम जरूर बचा लो, कितना, 60 मिनट सेक्शन ए के लिए जो अनसीन पैसेज के होते हैं वो आपको बचाने ही बचाने हैं। जैसे लगने लगे कि भाई लिटरेचर करते करते ज्यादा टाइम लग रहा है, ज्यादा टाइम लग रहा है, सिर्फ अब 1 घंटा रह गया है, 5 मिनट पहले ही दिमाग में घंटी बज जानी चाहिए कि यार अब यहां मैं स्पेस छोड़ूंगा या स्पेस छोड़ दूंगी। अगर, अगर एक आधा क्वेश्चन गलती से भी भाई बहुत ही मुश्किल हो गया था, नहीं हो पा रहा था, तो भाई लिटरेचर में अगर एक आधा क्वेश्चन आपका छोटा मोटा अधूरा सा भी लग रहा है आपको, वो वहीं पर रोक देना पकड़ना क्या सेक्शन ए रीडिंग 60 मिनट 60 मिनट इसको देने ही देने। क्यों? क्योंकि मजाक नहीं है भाई, 22 नंबर का है class 12 के लिए और टेंथ वालों के लिए 20 नंबर का है, ज्यादा होते हैं 20 नंबर। एक अच्छा लॉन्ग आंसर लिखने से बेटर है कि आप इसको अच्छे से अटेम्प्ट करो, पांच अच्छे क्वेश्चन कर लो। अगर इसके पांच भी सही हो गए तो पांच नंबर आ गए। मान लो एक, एक एग्जांपल दे रहा हूं, पांच क्वेश्चन को करने में या दस क्वेश्चन को करने में इसमें कितना टाइम लगेगा? इतना टाइम नहीं लगेगा। एक लॉन्ग आंसर को कितने अच्छे लिखोगे, अगर छह नंबर का है तो छह में से छह ही तो आ जाएंगे ज्यादा से ज्यादा। लेकिन इसमें आप अगर वही टाइम यहां पे अगर आप इन्वेस्ट कर दोगे तो यहां ज्यादा स्कोर कर पाओगे। क्या पता बहुत आसान पेपर आए हुआ हो, क्या पता अनसीन पैसेज का बहुत आसान पेपर आया हुआ, आसान क्वेश्चन और आप अच्छे से अटेम्प्ट कर पाओ, है ना। तो 60 मिनट्स कम से कम एटलीस्ट आप किसको दोगे? सेक्शन ए को दोगे, और इसमें भी पेस बना के चलना। अच्छा, मैं सेक्शन ए को पहले करने से क्यों मना कर रहा हूं? आपको सेक्शन ए सबसे लास्ट में क्यों करना है? क्यों सेक्शन ए को, अनसीन पैसेजेस को आपको क्वेश्चन पेपर में रीड नहीं करना पहले? ऐसा क्यों कह रहा हूं मैं? ऐसा क्यों कह रहा हूं? क्योंकि मेरे बच्चों, जब हम एग्जाम में गए हुए होंगे, जब आप लोग एग्जाम में बैठे होंगे ना एग्जाम हॉल में, उस वक्त आपके दिमाग में ना कम से कम 18-20 चैप्टर्स की तो समरी होगी, राइटिंग जो सेक्शन है उसका फॉर्मेट होगा, और class 10 वालों को तो grammar भी याद करके जानी है, पोएम्स होंगी उनकी समरी होगी, उनके राइटर्स के नेम, पोएटिक डिवाइस क्या क्या होगा, तो आपका माइंड ना एकदम भरा पड़ा होगा। तो मैं चाहता हूं कि आप ना एक स्मार्ट स्ट्रेटजी कहती है, जैसे ही क्वेश्चन पेपर हाथ में आए तो जो कुछ मेरे भरा हुआ है ना दिमाग में, मैं उसको सबसे पहले उगल दूं, उगल दूं भाई, जो भी है, कहीं मैं भूल जाऊं इससे पहले उगल दूं। क्या पता अनसीन पैसेज में फंसकर आपका दिमाग इधर पहुंच ही ना पाए, आप उसी में फंसे रह जाओ, टाइम वेस्ट हो जाए और इतने डिस्टर्ब हो जाओ। बच्चे हो जाते हैं डिस्टर्ब, अनसीन पैसेज नहीं हो पा रहा था, बस उसी में फंस गए और उन्हें पता ही नहीं चला कब एक घंटा बीत गया, एक घंटा बीत गया, दो चार सवाल ठीक से हुए नहीं है, अब वो घबराने, वो पैनिक होने लगता है। जब आप राइटिंग सेक्शन जल्दी से कर लोगे ना, तसल्ली खुद को आएगी, यार चार क्वेश्चन कर दिए मैंने, कर दिए, अठारह नंबर के कर भी डाले तीस मिनट के अंदर, वाह भाई मैं तो बहुत सही जा रहा हूं। इससे confidence बिल्ड होगा। और वो जो आप बोझ लेके दिमाग में थे ना, वो जो समरीज का, स्टोरीज का, वो भी निकल चुका होगा। अब जब लास्ट में आप अनसीन पैसेज पे आओगे ना, तो आप रिलैक्स माइंड में होगे कि कितने नंबर का, भाई कम से कम मैं, अ, अट्ठावन मार्क्स का या फिर साठ मार्क्स का पेपर करके बैठा हूं और एक घंटा भी मेरे पास है, तो मेरे पास ऑप्शन है कि इसमें मैं ज्यादा से ज्यादा स्कोर कर सकता हूं। समझ पा रहे हो? तो बच्चों यही स्ट्रेटेजी फॉलो करनी है। कोई भी बच्चा, कोई भी बच्चा पैनिक नहीं करेगा जब भी डर लगे कि मेरा, मुझे क्वेश्चन नहीं आ रहा। अगर मान लो इन एनी केस, वैसे तो ऐसी सिचुएशन आएगी नहीं क्योंकि आपने मुझसे पढ़ा है, मैं जानता हूं आप लोग करोगे, बहुत अच्छा पेपर करोगे। कभी भी हल्का सा भी डर लगे ना, हल्का सा भी, मुझे याद कर लेना, मेरा चेहरा अपने दिमाग में लाना, मेरी स्ट्रैटेजी दिमाग में लाना, देखो तुम्हारे दिल से गवाही आएगी कि हाँ यार मैं कर सकता हूं। मुझे पूरी उम्मीद है दोस्तों इस स्ट्रैटेजी से आपको भरपूर फायदा होगा। कोई डाउट आता है आप मुझसे अब भी पूछ सकते हो, कमेंट में पूछो, और इंस्टाग्राम पे पूछ सकते हो। Wish you good luck for your exam, जिसका जब जब भी exam है, सभी लोगों को मेरी तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं। और मैं जानता हूं तुम लोग बहुत अच्छा स्कोर करोगे, मेरा नाम रोशन करोगे, अपने माँ बाप का नाम रोशन करोगे। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर देना, शेयर कर देना बाकी लोगों के साथ भी, ताकि उनको भी फायदा हो जाए। पेपर किसी का खराब नहीं जाना चाहिए, ये मैं कोशिश कर रहा हूं और इसमें तुम मेरा साथ दे दो बस। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बने रहे Dear Sir के साथ। Good luck.